बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Shazia Qamar, cooking with Shazia में आपको खुशामदीद कहती हूं। आज हम बनाने वाले हैं Chinese Biryani, जो बहुत मज़ेदार बनती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत कम मसालों का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। Chinese Biryani बनाने के लिए सबसे पहले हमने चावलों को उबाल लेना है। तो उसके लिए चूल्हे पर हमने पानी उबलने के लिए रख दिया है और इसके साथ ही दो ग्लास चावलों को हमने पानी में भिगो कर रख दिया था एक घंटे के लिए। और वाइट गोल्ड बासमती हमने चावल लिए हैं और उबलते हुए पानी में हम चावलों को डाल देंगे। और इसके साथ ही अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप इसको लाइक ज़रूर कर दिया करें और अगर चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। चावलों को उबलते हुए पानी में हमने डाल दिया है और इसके साथ ही इसमें तकरीबन डेढ़ चम्मच हम नमक डाल देंगे और साथ में एक चम्मच हम इसमें चिकन पाउडर डाल देंगे और आप इसकी जगह अजीनोमोटो भी डाल सकते हैं। इसको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको तेज़ आंच पर 95% चावलों को उबाल लेंगे। चावलों को उबलते हुए पाँच से आठ मिनट हो गए हैं और हम चूल्हे को नीचे से बंद कर देते हैं और यहाँ पर हम इसको चेक कर लेते हैं कि ये गल चुके हैं और ये 95% यहाँ पर अच्छे से गल चुके हैं। इसके बाद हम इसको छलने में निकाल लेंगे। इसके बाद चूल्हे पर हम दूसरी कढ़ाई रखकर इसके अंदर हम हाफ कप ऑयल डाल देंगे और इसको हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसके साथ ही हमने यहाँ पर दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है फ्रेश और इसको हम इसमें डाल देंगे। इससे Chinese Biryani में बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगा और इसको डालने के बाद हम ऑयल में इसको दो से तीन मिनट तक डालकर अच्छे से भून लेंगे। इसमें ज़बरदस्त सी खुशबू आना शुरू हो चुकी है तो इसके साथ ही हमने यहाँ पर चिकन लिया है बोनलेस 400 ग्राम और इसको हमने अच्छे से धो लिया है और छोटे साइज़ में हमने इसकी बोटियाँ बना ली हैं। ये तमाम चिकन हम लहसुन अदरक के पेस्ट में डालकर इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसका कलर चेंज होने तक हम इसको इसी तरह से फ्राई करते रहेंगे। चिकन का कलर अच्छे से चेंज हो चुके हैं तो इसके साथ ही हम इसमें चंद सब्जियां शामिल कर देंगे। तो एक कप हमने मटर लिए हैं और दो अदद गाजरों को हमने लंबाई की शेप में काट लिया है और ये दोनों चीज़ें हम चिकन में डाल देंगे और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक हमने इसको चिकन के साथ अच्छे से फ्राई कर लेना है। सब्जियों को हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है और साथ में हम इसमें आधी चम्मच नमक डाल देंगे और आधी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। नमक हमने उबलते हुए चावलों में डाला था इसलिए हम टेस्ट के हिसाब से आधी चम्मच डालेंगे और साथ में एक चम्मच पिसी हुई काली मिर्च डाल देंगे। ये तमाम मसाला जात डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मसाले डालने के बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और एक कप पानी हम इसमें डाल देंगे ताकि चिकन और सब्ज़ियाँ अच्छे से गल जाएं और इसको हम ढककर पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। हमने इसको ढककर पाँच मिनट के लिए पका लिया है और चिकन और सब्ज़ियाँ अच्छे से गल चुकी हैं और थोड़ा सा पानी इसमें रह गया है तो हम इसको इसी तरह से खोलकर ड्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें बारीक कटी हुई बंद गोभी डाल देंगे और दो अदद शिमला मिर्च हमने बारीक लंबाई की शेप में काट ली है, ये भी हम इसमें डाल देंगे। और इसको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हमने ज़्यादा नहीं पकाना, बस दो से तीन मिनट तक हम इसको अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। बंद गोभी और शिमला मिर्च डालने के बाद ये हल्की सी सॉफ्ट हो गई है तो इसके बाद हम इसको चावलों में डालकर दम लगा लेंगे। तो Chinese Biryani को दम लगाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हम चावलों को डाल देंगे। इसके बाद चावलों के ऊपर जो सब्जियां और चिकन का हमने मिक्सचर तैयार किया है वो हम इसके ऊपर थोड़ा सा डाल देंगे और फिर दोबारा से हम इसके ऊपर चावल डाल देंगे। चावलों को एक दफ़ा फिर कवर करने के बाद हम इसके ऊपर मिक्सचर दोबारा से डाल देंगे और लास्ट में हम एक दफ़ा दोबारा से फिर इसके ऊपर चावल डाल देंगे। चावलों की हमने ज़बरदस्ती तह लगा ली है और इसके साथ ही एक चम्मच सफ़ेद सिरका, एक चम्मच रेड चिली सॉस और एक चम्मच सोया सॉस को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस तरीके से Chinese Biryani के ऊपर हम डाल देंगे। इससे इसका टेस्ट और खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आएगी। और साथ में थोड़ा सा फूड कलर हमने पानी में मिक्स करके इसके ऊपर हम इस तरीके से डाल देंगे। अगर आपके पास हो तो आप इसको डाल सकते हैं, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसको कवर करके तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए दम पर रख देंगे स्लो आंच पर। Chinese Biryani को दम पर रखे हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं और ढक्कन खोलकर हम इसको चेक कर लेंगे और हल्के हाथों से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त इसकी खुशबू आ रही है। गर्मा गर्म Chinese Biryani बनकर तैयार है, हम इसको सर्व कर लेंगे। Chinese Biryani बनकर तैयार है और आप इसकी लुक चेक कर सकती हैं कि कितनी ज़बरदस्त है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये Chinese Biryani की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली मज़ीद नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।